नमस्कार दोस्तों, अभी भी बहुत सारे लोग Windows 7 का इस्तमाल करते हैं, जब आप कोई भी छोटी बड़ी अप्लिकेशन Windows 7 के ऊपर इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो वो कहती है कि आपकी जो Windows 7 है, वो Service Pack 1 के साथ होनी चाहिए, तब जाके आप Windows 7 के ऊपर वो अप्लिकेशन क इस्तमाल कर पाएंगे, माई कम्प्यूटर यानि कम्प्यूटर के प्रोपर्टीज में, जब आप जाएंगे सिस्टम प्रोपर्टीज में, तो Service Pack 1 अगर यहाँ पर लिखी गई है, मैं आपको सजेस्ट करूँगा, Service Pack 1 एक सिस्टम अपडेट है, आप किसी भी तरह की Registry Editor इस्टेफ फॉलो ना करें, और यहाँ पर इंटरी ना डाल दे, Service Pack 1 एक सिस्टम अपडेट है, जिस तरह से आप मोबाइल को अपडेट करते हैं, उसी तरह से Windows भी अपडेट होती है, यह Service Pack 1 यहाँ पर आ जाएगी, जब आप Windows 7 Ultimate Enterprise, Home Edition, या कोई सा भी एडिशन हो, Professional Edition भी क् आपको यहाँ पर Service Pack 1 लिखा हुआ होना चाहिए, जब आप Windows 7 को सिस्टम अपडेट करते हैं, तो अगर आपकी Service Pack 1 Windows 7 नहीं है, अपडेट नहीं है, तो आपको मैं कहूंगा कि आप सिंपली जाए Google में, और Google में टाइप करे Microsoft Update Catalog, यहाँ पर देखिए, Microsoft Update Catalog मैंने यहाँ प आपको सर्ज करने हैं, पहली लिंक पर आपको क्लिक करने हैं, जो कि खुद Microsoft की साइट है, Microsoft की जो वेब साइट है, Microsoft Update Catalog, जब इस तरह की प्रॉबलम आईगी, Your Connection is not private, तो आप सिंपली एडवांस पर क्लिक करें, और प्रोसीड टू www.catalog.update.microsoft.com, जो की ब्राइकिट में लिखी हुई है, अनसेफ, लेकिन यहाँ पर कुछ certificate issue होने के कारण यह प्रोबलम आती है, बट आप प्रोसीड टू www.catalog.update.microsoft.com पर आप प्रोसीड कर सकने हैं, यह बिल्कुल सेफ साइट है, तो यहाँ पर जब result सामने आएगी, तो आपको सर्च करने है, Service Pack 1, ओके, for Windows 7 Yes, my dear friend, कोई सावी Windows, Operating System हो Windows 7 की, Professional Ultimate, Enterprise और Home Edition, 32-bit हो या 64-bit हो, 32-bit के केस में आपको यह जो दो लिंक है, top 2 वाली, KB976932, KB976932, जो second वाली लिंक है, जो की 541 MB, 541 MB की है, यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करें, जब आपकी Operating System की आर्किटेक्चर 32-bit की है, Otherwise, आप अगर 64-bit Operating System का इस्तमाल कर रहे हैं, तो 912 MB वाली जो फाइल है, उसे डाउनलोड करें, तो हमारे केस में 32-bit है, मैं यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करूँगा, डाउनलोड पर क्लिक करते ही, एक pop-up विंडो सामने आएगी, जिसमें आपको EXE पर क्लिक करने है, लेकिन राइट क्लिक करने है, और Copy Link Address पर क्लिक करने है, Copy Link Address यही सेम एस्तेफ फालो करें, 64-bit के लिए भी राइट क्लिक करते हुए, निव टैम में, पेस्ट एंड गो पर क्लिक करें, यहाँ पर क्या होगा, कि आपकी जो Windows 7 32-bit वाली जो Service Pack 1 है, वो डाउनलोड होना हो गई, तो 500 MB के राउंड जो है, यह 32-bit के लिए है, और 900 MB के राउंड है, यह 64-bit ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है, चाहे आपकी जो Windows 7 है, वो कोई सा भी हो, like Windows 7 Ultimate हो, Enterprise हो, Home Edition हो, या Professional Edition हो, Service Pack 1 यहाँ पर जब सिस्टम अपडेट हो जाएगी, यह जो डाउनलोड हो रही ह है, इस सिस्टम अपडेट फाइल को डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें, सिस्टम एक वार रिबूट जाएगी, 30-45 मिनट का टाइम लग सकता है, सिस्टम अपडेट होने में, और देन जब रिये स्टार्ट होके अप आएगी, तो आपको यहाँ पर Surface Pack 1 देखने को मिल और इस तरह की Core Technical वीडियो देखने के लिए, आप हमारे Computics Lab YouTube Technical चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्यू सो मच फोर वाचिंग दिस वीडियो